Hello everyone, I am Neha vedwan और अपने इस चैनल पे मैं आपको कंप्लीट इंग्लिश कराने वाली हूँ। तो आप आज का जो सेशन है वो हमारा थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज का जो सेशन है वो ग्रामर प्लस स्पीकिंग का है, जो आपको स्पीकिंग में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ओके, तो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है माइंड। माइंड मीन्स क्या होता है? माइंड मीन्स होता है सुधारना। माइंड मीन्स सुधारना। तो अब यहाँ पे जो माइंड का यूज़ है वो हमारी वर, वर, वर्ब है। वर्ब मीन्स वर्ब क्या होता है? आपने देखा होगा सब्जेक्ट के जो बाद आती है सब्जेक्ट प्लस वर्ब। तो वर्ब क्या होती है? माइंड, वो सॉरी, वर्ब क्या होती है हमारी जो सब्जेक्ट के बाद आती है वो हमारी वर्ब होती है। ओके, तो वर्ब का मीनिंग क्या होता है? सॉरी, माइंड का मीनिंग यहाँ पे क्या है? सुधारना। तो जब हम किसी चीज़ को सुधारने की बात करते हैं तो हम वहाँ पे माइंड का यूज़ करते हैं। एंड Mend ऑल्सो, Mend का मीनिंग भी सुधारना होता है। तो आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कहाँ हमें माइंड लगाना है और कहाँ हमें Mend लगाना है। सो गॉट my point. अच्छा, तो बात करते हैं Mend. Mend जब आपको किसी चीज़ को सुधारने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है, ठीक है, उसी जिस टाइम आपको बोला जा रहा है उसी टाइम वो काम हो जाएगा, वो काम सुधर जाएगा। तो अब आप किसका यूज़ करोगे? माइंड का यूज़ करोगे। ओके, गॉट my point. जैसे कि और पहली बात, अगर ये हमारा जो सेंटेंस है माइंड your language, आप जैसे कि आप बहुत ज़्यादा बोलते हो, ओके, तो आपका ये जो माइंड यहाँ पे स्टार्टिंग में लगा हुआ है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है यहाँ पे स्टार्टिंग में लगी हुई है। अब जब वर्ब फर्स्ट स्टार्टिंग में आ जाती है तो हमारा जो ग्रामर का रूल यहाँ पे क्या कहता है कि जब हमारी वर्ब फर्स्ट पहले आ जाती है, सब्जेक्ट से पहले आ जाती है, it means हमारा जो सबसे जो पहला पार्ट क्या होता है, सब्जेक्ट का होता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आते हैं। यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट ही नहीं है तो ये हमारा सेंटेंस कैसा है, इंपेरेटिव सेंटेंस है। क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस में क्या होता है, उसमें जो सब्जेक्ट होता है वो छिपा हुआ होता है। ओके, वहाँ पे सब्जेक्ट क्या होता है, छिपा हुआ होता है। वहाँ पे जो वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म है वो हम स्टार्टिंग में रख देते हैं। Okay, so got my point. तो यहाँ पे ग्रामर प्लस स्पीकिंग दोनों का सेशन अच्छे से हो जाएगा कवर। तो यहाँ पे माइंड, माइंड यहाँ पे बिल्कुल भी टाइम, अब आपको किसी ने बोला कि अपनी लैंग्वेज को सुधारो, आपने कुछ गलत वर्ड बोला किसी को और उसने तुरंत आपको क्या कर दिया, टोक दिया, उसने आपको तुरंत बोला माइंड your language, अपनी लैंग्वेज को सुधारो, तो आप तुरंत ही उसको जो आपकी जो लैंग्वेज है वो सुधर जाएगी, आप उसे ठीक बोलोगे। समझ आ रहा है मेरा पॉइंट? तो आप उसे एकदम से ठीक कर सकते हो, उसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। आपने आ, किसी को कुछ भी गलत वर्ड बोला है तो आप उसको बिल्कुल से ठीक कर दोगे, जब जैसे ही वो आपको सामने वाला बोलता है माइंड your language, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। ओके, नेक्स्ट अब आपका माइंड your sitting posture. अगर आप क्लास में बैठे हो और क्लास में आप बहुत ही अजीब तरीके से बैठे हो और तो टीचर ने आपको पॉइंट आउट कर लिया, तो टीचर आपको तुरंत क्या बोलेगी, अपना जो सिटिंग पोस्चर है वो क्या करना है आपको, ठीक करना है, और वो आप ठीक कर सकते हो ना एक सेकंड में, टीचर के कहते ही कर लोगे। कहना भी दूर है, अगर आपने जो आपके जो सामने टीचर है अगर उसने आपको देखा भी किसी गलत पोजीशन में बैठे हुए तो वो तुरंत टोकने से पहले ही आप उसको क्या कर लोगे, ठीक कर लोगे, अपने सिटिंग पोस्चर को कर लोगे ना। तो यहाँ पे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। तो जब आपको टाइम नहीं लगेगा अपनी किसी बात को सुधारने के लिए तो आप किसका यूज़ करोगे, माइंड का यूज़ करोगे। नेक्स्ट है माइंड your hair. आपके जो बाल हैं वो बिखरे बिखरे हैं, आपको किसी ने बोला, सपोज आपकी मम्मी ने बोला अपने जो बाल है वो ठीक करो, तो आप क्या करोगे, तुरंत कोम्ब लोगे और तुरंत ही अपने क्या कर लोगे, अपने हेयर को क्या कर लोगे, माइंड कर लोगे, सुधार लोगे उन्हें। So got my point. Next है आपका माइंड your leg. Suppose करो आप पैरों को क्या कर रहे हो, मूव कर रहे हो, और आपके सामने वाला बैठा है, आपको वो बोल रहा है कि भाई अपने पैरों को क्या करो, वो हिलाना बंद करो, तो वो क्या बोलेगा, माइंड your leg, अपने पैरों को मतलब ठीक, तो वो आप क्या करोगे, तुरंत ही पैरों को मूव करना क्या कर दोगे, बंद कर दोगे। तो यहाँ पे कहने का मतलब यही है कि जब आप माइंड का यूज़ करोगे तो आपको जो भी आपको जो जो है, जो जो आपको सुधारने के लिए बोला जा रहा है वो आपको सुधरने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, वो आपका एट अ टाइम सुधर जाएगा। सो गॉट my point, उसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। अच्छा, नेक्स्ट है आपका मेंड। जैसा कि मैं आपको बोल चुकी हूँ, मेंड क्या होता है, मेंड मीन्स भी सुधारना होता है, मेंड मीन्स भी सुधारना होता है। अब माइंड में तो हमें क्या लग रहा था, टाइम लग रहा था, सॉरी टाइम नहीं लग रहा था, और मैंड मैंड में क्या लगेगा, हमें टाइम लगेगा सुधारने में, ठीक है। तो माइंड और मैंड में डिफरेंस यही है कि माइंड में टाइम नहीं लगता है और मैंड में सुधारने में टाइम लगता है। जैसे कि मैंड your habit, अगर आप यहाँ पे माइंड मैंड की जगह माइंड कर दोगे, माइंड your habit, तो ये जो हमारा सेंटेंस है टोटली गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि माइंड में तो क्या टाइम ही नहीं लगता, तो क्या आप अपनी हैबिट को, कोई भी आपको हैबिट पड़ी हुई है तो क्या आप उसको एक सेकंड में ठीक कर सकते हो? नहीं कर सकते ना। हैबिट को ठीक होने में, उसे सुधरने में बहुत टाइम लगता है। हो सकता है आपको एक महीना लग जाए उसे सुधारने में, दो महीने लग जाए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप उसको कितना टाइम दे रहे हो सुधारने के लिए, लेकिन हाँ वो टाइम ज़रूर लेगी। ओके, गॉट my point. तो मैं यहाँ पे माइंड अगर आप कर दोगे तो ये आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि हैबिट एक दिन में नहीं सुधरती है, एक मिनट में या दो सेकंड में आपकी हैबिट सुधरने वाली नहीं है। ओके, नेक्स्ट आपका मेंड your hand writing. अब सपोज करो किसी, किसी की हैंड राइटिंग बहुत ज़्यादा गंदी है, मेरी भी गंदी है, ओके, तो क्या वो एक सेकंड में सुधार लोगे आपको कि भाई किसी ने आपको कहा कि भाई अपनी अपनी हैंड राइटिंग ठीक करो, सुधारो उसको, बहुत ज़्यादा गंदा लिखते हो, तो क्या आप उस हैंड राइटिंग को एक सेकंड में सुधार दोगे कि हाँ ठीक है उसने सामने वाले ने बोला और मैं अभी देखो कितना सुंदर लिख के दिखाता हूँ, तो क्या आप ऐसा कर पाओगे? नहीं ना। तो जब आपको सुधरने में टाइम लगेगा, it will take time, okay, तो जब आपको सुधरने में टाइम लगेगा तो वो आप बिल्कुल भी, तो आप किसका यूज़ करोगे, मेंड का यूज़ करोगे, माइंड का यूज़ नहीं करोगे। Okay, got my point. Next आपका मैंड योरसेल्फ। अगर आपको कहा जाए कि भाई अपने आप को सुधारो, तो क्या आप अपने अंदर जो है कमियाँ हो या कुछ भी हो, किसी के भी बारे में आपको बोला जा रहा हो, तो क्या आप उसे एक सेकंड या दो मिनट में या किस सुधार लोगे जितनी जल्दी हो सके? नहीं ना, उसमें भी आपको क्या लगने वाला है, टाइम लगने वाला है। तो कहने का हमारा जो आज का जो टॉपिक है माइंड और Mend, दोनों में बस यही डिफरेंस है। माइंड में आपको टाइम नहीं लगने वाला है और Mend में आपको टाइम लगने वाला है। तो आ, अगर आप किसी चीज़ को सुधारने की बात कर रहे हो तो आपको पहले ये देखना है कि उसमें टाइम लगेगा या नहीं लगेगा। अगर टाइम लग रहा है तो आप Mend का यूज़ करोगे और अगर टाइम नहीं लग रहा है तो आप किसका यूज़ करोगे, माइंड का यूज़ करोगे। सो गॉट माई पॉइंट. अच्छा, अब यहाँ पे आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कि आप बहुत ज़्यादा बोलते हो, किसी ने आपको कहा भाई सुधर जा, तो आप क्या बोलते हो, मैं नहीं सुधरूंगा। तो आपने क्या लगा दिया, I won't mend myself, मैं नहीं सुधरूंगा। ठीक है, आप ऐसे बोल सकते हो कि भाई मैं नहीं सुधरूंगा, I won't mend myself. अब यहाँ पे आई के साथ पजेसिव केस क्या लगता है, my self लगता है। जैसे कि यहाँ पे ही के साथ क्या लग रहा है, हिम सेल्फ। और अगर यहाँ पे शी हो जाता है तो क्या लग जाता है, हर सेल्फ लग जाता। तो ऐसे ही वो मैं आपको जब प्रोनाउन कराऊंगी तो मैं उसमें आपको करा दूंगी अच्छे से। ओके, तो यहाँ पे कहने का मतलब ये आपके कुछ सेंट, तो आप ये सेंटेंसेस खुद भी बना सकते हो। सपोज यहाँ पे आई की जगह आपने ही ले लिया, शी ले लिया, दे ले लिया, या किसी और के बारे में, जैसे कि पाकिस्तान के बारे में बात कर सकते हो, पाकिस्तान की जो हरकत है आप बोल सकते हो कि भाई पाकिस्तान नहीं सुधरेगा, या कोई भी किसी के भी बारे में जिसको आप बोल बोल सकते हो कि वो नहीं सुधरेगा, तो आप सेंटेंस को ऐसे यूज़ कर सकते हो। मैं नहीं सुधरूंगा, I won't mend myself. वह नहीं सुधरेगा, he won't mend himself. क्योंकि सुधरने में टाइम लगता है ना, जहाँ पे टाइम लगता है वहाँ पे हम Mend का यूज़ करेंगे, माइंड का यूज़ नहीं करेंगे। सो गॉट माय पॉइंट. तो आप ऐसे सेंटेंसेस बना सकते हो और अपनी स्पीकिंग को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हो। तो आज का ये सेशन कैसा रहा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और आज की वीडियो I hope आपको अच्छी लगी हो, और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, और thanks for watching my video.